हेलो दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्ट्रिन के बारे में पढ़ेंगे जो कि है Doctrine of Res Judicata. तो आगे बढ़ने से पहले हम देख लेते हैं कि इस वीडियो में हम क्या-क्या कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखेंगे रेस जुडिकाटा का, फिर हम आगे देखेंगे उसके essentials, section 11 of CPC cover करेंगे, उसके एक्सप्लेनेशंस कवर करेंगे, कुछ मैगजीन्स दिए हुए हैं सेक्शन 12 को भी टच करेंगे और कुछ केस लॉज भी देखेंगे हम इस वीडियो में। तो चलिए चलते हैं इंट्रोडक्शन की तरफ। तो जो Doctrine of Res Judicata है वो पब्लिक पॉलिसी और प्राइवेट इंटरेस्ट दोनों को देख के बनाया गया है। मतलब इस डॉक्ट्रिन को लाने के पीछे पब्लिक का भी इंटरेस्ट देखा गया है and as a private individual उनका भी इंटरेस्ट देखा गया है। तो अगर हम इसके एप्लीकेशन की बात करें तो ना ही ये सिर्फ सिविल लॉ में अप्लाई होता है बट ये क्रिमिनल लॉ में भी अप्लाई होता है, आर्बिट्रेशन में भी अप्लाई होता है, रिट प्रोसीडिंग्स में भी अप्लाई होता है एक्सेप्ट हेबियस कॉर्पस, बाकी रिट्स में लगेगा, और टैक्स प्रोसीडिंग्स और ये सब में भी लगता है। तो हम देख लेते हैं ये वर्ड एक्चुअली इटसेल्फ में क्या मीन करता है। तो रेस का मतलब होता है सब्जेक्ट मैटर और जुडिकाटा का मतलब होता है एडजज्ड। अगर हम इन दोनों को कंबाइन कर ले तो इसका मतलब होता है a matter which is finally adjudged by the court. तो अब इसके एसेंशियल्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो दो सूट्स होते हैं, एक होता है जो प्रीवियसली इंस्टीट्यूट सूट हो, मतलब जो हमने पहले कर रखा हो, और दूसरा होता है सब्सिक्वेंट सूट, मतलब हमने बाद में एक सूट और फाइल कर दिया। तो दो सूट्स कम से कम होने चाहिए। सेकेंड एसेंशियल है हमारा कि जो हमने सेकेंड सूट इंस्टीट्यूट किया है उसका जो मैटर ऑफ इशू है वो डायरेक्टली लिंक्ड होना चाहिए हमारे फर्स्ट सूट से। थर्ड एसेंशियल है हमारा जो हमने सब्सिक्वेंट सूट में जो केस फाइल किया है उसका जो सब्जेक्ट मैटर है, सपोज कोई लैंड है हमारा सब्जेक्ट मैटर, तो वो सेम लैंड होना चाहिए जो हमने फर्स्ट सूट में भी इंस्टीट्यूट किया था। तो डायरेक्टली भी हो सकता है या कंस्ट्रक्टिव भी हो सकता है। अब कंस्ट्रक्टिव रेस जुडिकाटा क्या होता है ये हम आगे एक्सप्लेनेशन 4 में देखेंगे सेक्शन 11 के। तो हमारा नेक्स्ट एसेंशियल है कि जो हमारा केस है वो फाइनली डिसाइड हो जाना चाहिए बिटवीन पार्टीज। मतलब ये नहीं कि दो केस चल रहे हैं पर दोनों डिसाइड नहीं हुआ इसलिए रेस जुडिकाटा लग गया तो कोई केस नहीं हुआ, ऐसा नहीं होगा। मतलब एक केस को फाइनली डिसाइड होना ज़रूरी है तभी रेस जुडिकाटा लगेगा। नेक्स्ट एसेंशियल है हमारा कॉम्पिटेंट ज्यूरिसडिक्शन, मतलब जो हमारी कोर्ट है जिसने ये केस फाइनली डिसाइड करा है उसके पास ज्यूरिसडिक्शन होनी चाहिए वो केस डिसाइड करने की। अगर उसके पास ज्यूरिसडिक्शन नहीं होगी तो रेस जुडिकाटा अप्लाई नहीं होगा। और लास्ट है हमारा सेम टाइटल होना चाहिए जो प्रीवियसली इंस्टीट्यूटेड सूट था उसमें भी और जो अब सब्सिक्वेंटली इंस्टीट्यूट किया गया सूट उसमें भी सेम टाइटल होना चाहिए पार्टीज के बीच में। जाते हैं सेक्शन 11 ऑफ CPC में जो रेस जुडिकाटा को डिफाइन करता है। ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है।
एक है डेफिनेशन और दूसरा है एक्सप्लेनेशन। तो एट एक्सप्लेनेशंस दिए गए हैं जिसमें रेस जुडिकाटा को और अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि क्या हो सकता है अप्लाई और क्या नहीं हो सकता है। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट से और अदर कोर्ट से केस लॉज भी आते हैं क्लैरिफाई करने के लिए कि किस पे अप्लाई होगा, किस पे नहीं होगा, इसमें किस चीज़ का सेंस था नहीं था, जो हम आगे देखते रहेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं डेफिनेशन पे। तो डेफिनेशन देखने से पहले हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे डेफिनेशन को और एक्सप्लेनेशंस दोनों को समझने में बहुत आसानी रहेगी। तो मैं जो एग्जाम्पल ले रही हूँ यहाँ पे दो भाई हैं, ठीक है, एक प्लेंटिफ है और एक डिफेंडेंट है जो कि एक घर के पीछे लड़ रहे हैं, राइट। तो डिफेंडेंट ने इस घर पे कब्जा कर लिया है और प्लेंटिफ के हिसाब से ये इसके फादर की प्रॉपर्टी है, इसलिए उसको भी हाफ हिस्सा मिलना चाहिए। प्लेंटिफ क्या करता है, ये अपने भाई पे केस कर देता है कोर्ट में कि मुझे इस प्रॉपर्टी का हाफ हिस्सा चाहिए, राइट। अब केस चलता है और कोर्ट डिसाइड करता है कि नहीं, ये प्रॉपर्टी जो है एक एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, इसलिए दोनों भाई को हाफ ऑफ प्रॉपर्टी मिलेगी, राइट। तो प्लेंटिफ ये केस जीत जाता है और फाइनल ऑर्डर आ जाता है। अब क्या होगा कि अब जो डिफेंडेंट है ये फाइनल ऑर्डर आने के बाद कोई केस कोर्ट में दोबारा नहीं कर सकता इस हाउस के लिए। हाँ, अपील वगैरह कर सकता है, वो बात की बात है कि वो अपील करता है नहीं करता है, राइट्स है उसके पास कि नहीं, लेकिन अभी के लिए ये जो हाउस है वो दोनों में डिवाइड होगा। तो यही है हमारा Doctrine of Res Judicata, जो कहता है कि एक बार एक केस डिसाइड हो जाए सेम पार्टीज़ के बीच में, सेम सब्जेक्ट मैटर या सेम कॉज ऑफ एक्शन को लेके, तो दोबारा उस पर केस इंस्टीट्यूट नहीं किया जा सकता। तो अब हम सेक्शन 11 देखते हैं जो कहता है no, no court shall try any suit or issue in which the matter directly and substantially in issue has been directly and substantially in issue in a former suit between the same parties or between parties under whom they or any of them claim litigating under the same title in a court competent to try such subsequent suit or the suit in which such issue has been subsequently raised has been heard and finally decided by the court. देखो, इसका सिंपल सा मतलब यही हुआ कि अगर दो पार्टीज़ है और दोनों पार्टीज़ के बीच में एक बार एक चीज़ को लेके वो केस ऑलरेडी डिसाइड हो चुका है एक कॉम्पिटेंट कोर्ट में, मतलब यहाँ पे कॉम्पिटेंट कोर्ट होना भी ज़रूरी है कि उनकी जुरिस्डिक्शन होनी चाहिए, सही प्लेस पे इंस्टीट्यूट किया होना चाहिए, वो सब चीज़ें कंसिडर करने के बाद अगर कोर्ट का डिसीजन आ चुका है तो उसके बाद आप दोबारा कोर्ट पे नहीं जा सकते सेम सूट इंस्टीट्यूट करने। सपोज डिफेंडेंट दोबारा चला जाए सेम कोर्ट के पास या दूसरे ही कोर्ट के पास कि मेरे साथ तो ये गलत हुआ है, ये केस फिर से सुनो, मैं तो नहीं मानूँगा इस जजमेंट को। तो इससे क्या होगा कि यहाँ पे कोर्ट का भी टाइम वेस्ट होगा और जो पार्टी है यानी प्लेंटिफ उनका भी टाइम वेस्ट होगा। आप किसी और का टाइम भी खा रहे हो, मतलब अगर आपको कोर्ट सुन रही है तो आपके पीछे जो नंबर्स है उनका भी टाइम आप खा रहे हो, राइट। तो ये सबको अवॉइड करने के लिए ये प्रिंसिपल लाना बहुत ही ज़रूरी था कि अगर एक बार एक कोर्ट ने फाइनली एक केस को सुन लिया है तो वो दोबारा नहीं सुनेगी, क्योंकि डिसीजन तो वही मिलेगा। डिफेंडेंट अगर फिर से इंस्टीट्यूट कर भी दे तो भी कोर्ट दोबारा वो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को हाफ डिवाइड करेगी ही भाइयों के बीच में, राइट। तो इससे सबका टाइम बचाने के लिए कोर्ट को ये डॉक्ट्रिन लाना ही पड़ा। इसमें एक फेमस केस लॉ है Satyadhan Ghoshal versus Dhirojen Debi. Supreme court ने क्लियरली कहा है कि अगर दो पार्टीज़ के बीच में, चाहे वो क्वेश्चन ऑफ फैक्ट हो चाहे लॉ हो, एक केस ऑलरेडी डिसाइड कर दिया है किसी कोर्ट ने, तो चाहे अपील लाई करती हो चाहे अपील लाई नहीं करती हो, दोनों ही पार्टी को कोई राइट नहीं है कि वो दोबारा एक और सूट इंस्टीट्यूट करे सेम मैटर को लेके। चलिए अब इसकी एक्सप्लेनेशन समझ लेते हैं, क्योंकि एक्सप्लेनेशन हमें और चीज़ें क्लैरिफाई करेगी कि फॉर्मर सूट क्या है, कंस्ट्रक्टिव Res Judicata क्या है और ये सब चीज़ें। तो सबसे पहले हम एक्सप्लेनेशन नंबर वन देखते हैं। तो एक्सप्लेनेशन नंबर वन जो है वो फॉर्मर सूट को एक्सप्लेन करे कि फॉर्मर सूट किससे कहेंगे। सपोज क्या हुआ कि जो हम पिछला एग्जाम्पल लेते हैं, प्लेंटिफ ने जो केस इंस्टीट्यूट करा वो ट्वेंटी ट्वेंटी में करा और डिफेंडेंट ने भी एक केस इंस्टीट्यूट कर दिया, लेकिन उसने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में किया, राइट। लेकिन इसमें क्या हुआ कि डिफेंडेंट का जो केस था वो पहले डिसाइड हो गया और जो प्लेंटिफ का था वो अभी तक चल ही रहा था। तो अब फॉर्मर सूट किसे कहेंगे, जो पहले इंस्टीट्यूट किया या जो पहले डिसाइड हुआ है? तो इसमें बोला गया फॉर्मर सूट का मतलब ये है जिसमें केस डिसाइड हो चुका हो, चाहे वो पहले इंस्टीट्यूट किया गया हो चाहे वो बाद में इंस्टीट्यूट किया गया, वो रेलेवेंट नहीं है, राइट। तो फॉर्मर सूट जो पहले डिसाइड हो गया हो उसे ही हम बोलेंगे। नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन बात करती है हमारे कॉम्पिटेंस ऑफ कोर्ट की। तो इस एक्सप्लेनेशन के हिसाब से चाहे किसी केस में अपील लाई कर रही हो चाहे नहीं कर रही हो, वो मैटर नहीं करेगा। तो मतलब अगर अपील लाई कर रही है तो आप ये नहीं बोल सकते ये केस फाइनली डिसाइड नहीं हुआ है क्योंकि हम तो अपील कर चुके हैं, ऐसा नहीं होगा, वो फिर भी फाइनली माना जाएगा, आप अपील करो या नहीं करो। नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन हमारी कहती है जो हमारा फॉर्मर सूट है उसमें किसी पार्टी ने एलिगेशन लगाया और जो दूसरी पार्टी थे उसने या तो एडमिट किया या तो डिनाई किया, राइट। नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बात करती है कंस्ट्रक्टिव Res Judicata में, और कई बार बहुत सारे एग्जाम्स में, चाहे वो JUDICIARY हो चाहे वो CLAT हो या कोई भी ऐसा एग्जाम हो इम्पॉर्टेंट, उसमें कंस्ट्रक्टिव Res Judicata का अलग से क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, या ये भी पूछा जाता है एमसीक्यू में कि कौन से एक्सप्लेनेशन में कंस्ट्रक्टिव Res Judicata दिया हुआ है। तो explanation number four of section eleven of CPC में कंस्ट्रक्टिव Res Judicata दिया है। तो ये कहता है कि अगर आपने कोई भी ग्राउंड ऑफ अटैक या डिफेंस मिस कर दिया अपने फॉर्मर सूट में, जो कि आपको उस टाइम पता था कि ये हो सकता है, उसके बाद भी आपने उसको नहीं उठाया, तो अब आप ये नहीं बोल सकते कि नहीं नहीं मैंने तो ये पॉइंट छोड़ दिया था अपनी फॉर्मर सूट में, इसलिए इस पे ये मैटर डिसाइड नहीं हुआ है, इसलिए मैं इस पे Res Judicata अप्लाई नहीं होगा और मैं न्यू सूट फाइल करूँगा। तो यहाँ पे आता है हमारा कंस्ट्रक्टिव Res Judicata, जो कहता है कि भले ही आपने नहीं दिया हो, ये हम मान लेंगे, हम ये कंस्ट्रक्ट कर लेंगे कि ये उस केस में फाइनली डिसाइड हो चुका है, आपने उस टाइम ये नहीं उठाया, मतलब आपको ये इस पे कुछ करना नहीं था, इसीलिए अब आप इस पे कुछ नहीं कर सकते, फॉर्मर सूट नहीं ला सकते, ये फाइनली डिसाइड हो चुका है। इसीलिए आपको वकील अच्छा ही हायर करना चाहिए जो आपके कोई भी ग्राउंड्स मिस ना करे, क्योंकि इन केस अगर ऐसा कोई ग्राउंड था जो पहले पता था हमें, जो कोर्ट को लगेगा कि उस टाइम तो ये बात पता होनी चाहिए थी, उस टाइम आपको ये बताना चाहिए था कि ये एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, पर आपने तो नहीं बताया, तो अब आप उस पर एक और केस फाइल नहीं कर सकते। इसमें एक इंपॉर्टेंट केस है state of Uttar Pradesh versus Nawab Hussain, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कह दिया था क्योंकि ये जो पॉइंट था वो हमारे प्लेंटिफ के नज़र में था, फिर भी उसने नहीं बताया, मतलब प्लेंटिफ के नॉलेज में होने के बाद भी उसने ये पॉइंट नहीं उठाया, तो अब हम मान लेंगे कि ये कंस्ट्रक्टिव Res Judicata हो गया है और अब इस पे दोबारा आप केस नहीं कर सकते। हमारा बात करता है रिलीफ के बारे में। सपोज आपने अपने प्लेंट में कोई पांच रिलीफ लिखा, राइट, कि मुझे ये घर भी चाहिए, मुझे इतना कंपनसेशन चाहिए, मुझे इतने डैमेजेस चाहिए, कुछ चार पांच पॉइंट्स आपने लिख दिए कि मुझे ये ये रिलीफ चाहिए, और उसमें से अगर आपको एक दो पॉइंट्स में कुछ भी नहीं मेंशन है डिक्री में कि डैमेजेस का आपको कुछ मेंशन नहीं है या कंपनसेशन नहीं लिखा है, तो हम ये मान लेंगे, ये डीम किया जाएगा कि आपको वो रिलीफ नहीं मिली है, तो आप उस रिलीफ के लिए दोबारा केस नहीं कर सकते क्योंकि उस पर अब Res Judicata लग चुका है। हमारा सिक्स्थ एक्सप्लेनेशन भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बात करता है रिप्रेजेंटेटिव सूट के बारे में, जो कि दिया गया है ऑर्डर वन रूल एट में। तो रिप्रेजेंटेटिव सूट बेसिकली होता है कि जब कुछ, अ, लोग जिनका सेम कॉज ऑफ एक्शन हो, सेम, अ, मैटर हो, तो वो एक साथ आ जाते हैं एक सूट में और एक पर्सन उनको रिप्रेजेंट करता है सबके बिहाफ पे और केस लड़ता है। तो अगर रिप्रेजेंटेटिव सूट है तो भी आप फिर बाद में अलग से नहीं आ सकते कि नहीं नहीं मैंने तो नहीं किया था, वो तो उसने ऐसे कर दिया, उसने वैसे कर दिया, आप ये सब नहीं बोल सकते। फिर आपको Res Judicata लग जाएगा और आप दोबारा सूट नहीं कर पाओगे।
ये पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में भी लगने लगा है। बस आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन आप बोल रहे हो वो किसी प्राइवेट पर्सन को अकेले तो रिप्रेजेंट नहीं कर रही, वो एज एन पब्लिक को ही रिप्रेजेंट करके वो लड़ा गया था, वो किसी प्राइवेट पर्सन की ग्रीवेंस नहीं थी, राइट। तब फिर रेस जुडिकाटा नहीं लगेगा। और ये जनरली अपोजिट पार्टी प्रूव करती है कि ये पीआईएल इसके लिए हो चुका था और अब रेस जुडिकाटा लग गया है, तो मतलब अपोजिट पार्टी ये ट्राई करेगी प्रूव करने का कि ये जो है ये पब्लिकली के लिए हुआ था, ये प्राइवेट ग्रीवेंस नहीं था, इसलिए अब रेस जुडिकाटा लग चुका है। जो हमारी नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन है उसके हिसाब से ये है कि एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग्स पे भी रेस जुडिकाटा लगेगा। एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग्स होती है जब डिग्री को हम एग्जीक्यूट कराने जाते हैं, ये अब ये जो है ये सब फाइनली डिसाइड हो चुका है, अब आप ऑर्डर पास करो कि ये डिग्री को हम एग्जीक्यूट करवा सके। नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन हमारी बात करती है लिमिटेड जुरिस्डिक्शन के पास। सपोज किसी कोर्ट के पास लिमिटेड जुरिस्डिक्शन थी कि सपोज फिफ्टी थाउजेंड तक की वैल्यू का ही केस वो डिसाइड कर सकती है, लेकिन बाद में उस प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ जाती है तो भी ये माना जाएगा कि रेस जुडिकाटा लगता है, क्योंकि वो उस टाइम कॉम्पिटेंट थी उस केस को डिसाइड करने के लिए। और अब क्योंकि प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ गई, इसका मतलब ये नहीं होगा कि कोर्ट का डिसीजन ही निल हो जाएगा, राइट। तो ये उस पर भी लगेगी जिसके पास लिमिटेड जुरिस्डिक्शन होता है। नेक्स्ट हमारा मैगजीम्स है, जो ये तीन मैगजीम्स है ये ऑब्जेक्टिव बताती है रेस जुडिकाटा का। तो पहला है नेमो डेबिट लिस वेरिस प्रो एडम कॉजा, जो कहता है कि no person should be vexed twice for the same offence, मतलब कि एक ही पर्सन को दो बार किसी ऑफेंस के लिए, किसी कॉज ऑफ एक्शन के लिए परेशान नहीं किया जाएगा। एक बार एक केस फाइनली डिसाइड हो गया तो वही माना जाएगा, हम दोबारा किसी पर्सन को सेम कॉज ऑफ एक्शन के लिए परेशान नहीं करेंगे, केस नहीं करेंगे। सेकेंड मैगजीन है हमारी इंटरेस्ट रिपब्लिके उत सिट फिनिस लिटम। मैगजीन कहती है कि हमारा जो लिटिगेशन है वो एंड होना चाहिए, मतलब ये नहीं कि एक ही केस के पीछे लोग बार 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 केस इंस्टीट्यूट करके कोर्ट का भी टाइम वेस्ट कर रहे हैं, अपना भी टाइम वेस्ट कर रहे हैं और दूसरों का भी टाइम वेस्ट कर रहे हैं। अगर हम एंड नहीं लगाएंगे लिटिगेशन में तो बहुत अननेसेसरी बर्डन सबको झेलना पड़ेगा, जिसकी वजह से रेस जुडिकाटा लगाया जाता है ताकि दोबारा कोई सेम चीज़ के लिए केस ना करे। नेक्स्ट मैगजीन है हमारा रिजुडिकाटा प्रो वर्टेट ऑक्यूपेटोर। इसके हिसाब से जो डिसीजन ऑफ कोर्ट है वो फाइनल माना जाएगा, वो ट्रू माना जाएगा, जो उन्होंने डिसाइड किया वही फाइनल है। तीनों मैगजीन्स टच करती है सेक्शन 12 ऑफ CPC, जो कहता है बार टू फर्दर सूट। तो ये तीनों मैगजीन से हम ये समझते हैं कि फर्दर सूट हम नहीं कर सकते, एक एंड होना चाहिए लिटिगेशन में, और जो फाइनल डिसीजन दे दिया है कोर्ट ने वही सही मान के लोगों को आगे कंटिन्यू करना चाहिए। तो यहीं पे टच होता है हमारा सेक्शन 12 ऑफ CPC जो कहता है बार टू फर्दर सूट। मतलब रेस जुडिकाटा के अलावा भी बहुत सारे रूल्स हैं जिसमें हम फर्दर सूट को बार करते हैं कि अगर ये ऐसे ऐसे होता है तो हम फर्दर सूट नहीं करेंगे, तो यहाँ पे सेक्शन 12 लग जाता है। हम आते हैं अपने लास्ट टॉपिक पे जो कहता है exceptions to plea of res judicata. मतलब हमने एप्लीकेशंस देख ली, हमने देख लिया कि होता क्या है, सेक्शन 11 क्या कहता है, उसकी एक्सप्लेनेशंस क्या कहती है, लेकिन हम कौन से केसेस ऐसे हैं जिसमें रेस जुडिकाटा नहीं लगाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रॉड की। अगर कोई पार्टी झूठ बोल के कुछ कोर्ट को गलत बता के जजमेंट ले लेता है अपनी फेवर में, तो फिर रेस जुडिकाटा नहीं लगेगा और जो पार्टी है वो बोल सकती है कि इसने ये गलत चीज़ें बता के आपसे फेवरेबल ऑर्डर लिया, जबकि ये चीज़ें ऐसी नहीं है। ये जो प्रॉपर्टी है वो एंसेस्ट्रल नहीं है, वो मेरे पापा ने बनाई है और मेरे पापा की प्रॉपर्टी पे दोनों भाइयों का राइट नहीं है, वो जिसको चाहे वो दे सकते हैं, राइट। तो ये एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के जो पेपर इसने दिखाए हैं ये सब गलत है, ये बाय फ्रॉड उसने ऐसा किया है, तब रेस जुडिकाटा नहीं लगेगा। नेक्स्ट है हमारा when previous SLP is dismissed. SLP is special leave petition. तो अगर स्पेशल लीव पिटिशन को सुने बिना ही वो डिसमिस कर दी गई है, मतलब कोर्ट ने उसको लिया ही नहीं, उसको हर्ड ही नहीं करा, तो फिर वहाँ पे रेस जुडिकाटा नहीं लगेगा। नेक्स्ट है हमारा डिफरेंट कॉज ऑफ एक्शन। तो हमने स्टार्टिंग से ही अभी तक हर बार यही बोला कि सेम पार्टीज के बीच में same cause of action, same subject matter, remember. तो कॉज ऑफ एक्शन अगर दूसरा है और दूसरी बात पे कुछ लड़ाई हुई है या दूसरी बात पे कुछ गलत किसी ने किया है, सपोज़ ये लैंड वाला मैटर था सेम पार्टीज़ के बीच में और गुस्से गुस्से में आके प्लेंटिफ ने डिफेंडेंट का मर्डर कर दिया, तो आप ये नहीं बोल सकते अरे सेम मैटर था, सेम टाइटल है तो अब हम केस नहीं कर सकते क्योंकि रेस जुडिकाटा लग गया। नहीं, अब कॉज ऑफ एक्शन डिफरेंट है, अब मर्डर का केस चलेगा, प्रॉपर्टी का केस नहीं चलेगा, राइट। तो इस केस में रेस जुडिकाटा अप्लाई नहीं होगा। नेक्स्ट है हमारा जब इंटरलॉक्यूटरी ऑर्डर पास हो। अब इंटरलॉक्यूटरी ऑर्डर्स क्या होते हैं? एक तरीके के इंटरिम ऑर्डर्स होते हैं जो कोर्ट बीच में देते हैं, मतलब ये फाइनल ऑर्डर्स नहीं होते, ये बीच में लिए जाते हैं to get an instant relief, क्योंकि एक केस चलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, लाइक बहुत से केसेस हैं जो सालों सालों चलते हैं, तो अगर किसी को तुरंत रिलीफ की ज़रूरत है या कोर्ट को लगता है ऐसा कुछ करना दे ऑर्डर देना चाहिए, तो बीच में इंटरलॉक्यूटरी ऑर्डर्स पास करते हैं।
तो ये क्योंकि फाइनल नहीं होता है इसीलिए इस पर रेस जुडिकाटा अप्लाई नहीं किया जाता। नेक्स्ट है हमारा waiver of degree of res judicata, इसमें कोई समझाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है हमारा कॉम्पिटेंसी ऑफ कोर्ट। अगर कोर्ट कॉम्पिटेंट नहीं है तो फिर रेस जुडिकाटा अप्लाई नहीं होगा। हमने स्टार्टिंग से ही बात की थी, जब भी हमने बात की थी बार बार इस वर्ड का हमने जिक्र किया कि कॉम्पिटेंस होना चाहिए कोर्ट में, भले ही लिमिटेड जुरिस्डिक्शन हो लेकिन कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन होनी चाहिए, राइट। तो अगर कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन नहीं है, सपोज़ ये केस जो है वो मॉनेटरी पेक्यूनरी वैल्यू से गलत है, वन लाख का एक कोर्ट के पास राइट था, आपने वहाँ पे लगा दिया ट्वेंटी लैक्स का केस, राइट, तो उसको तो उस कोर्ट के पास पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन नहीं थी, तो वो कॉम्पिटेंट कोर्ट नहीं रहा। या टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन नहीं है, सपोज वो केस दिल्ली में इंस्टीट्यूट होना था पर आपने उसको पंजाब में इंस्टीट्यूट कर दिया, उस कोर्ट के पास टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन गलत हो गई, तो फिर वो कॉम्पिटेंट कोर्ट नहीं रह जाएगी वो ऑर्डर पास करने के लिए, इसलिए आप रेस जुडिकाटा वहाँ पे नहीं लगा सकते। कि चेंज इन लॉ ही हो गया, मतलब जिस लॉ के बेसिस पे आप लड़ रहे थे वो लॉ ही चेंज हो गया है, तो अब रेस जुडिकाटा नहीं लगेगा क्योंकि अब तो उस पर लॉ के प्रोविजन अप्लाई नहीं हो पाएंगे, तो इसलिए रेस जुडिकाटा वहाँ पे नहीं लगा। I hope अब आपको रेस जुडिकाटा अच्छे से समझ आ गया है, उसके एक्सेप्शंस, उसके एप्लीकेशंस, सब कुछ अच्छे से समझ आ गया है। So thank you for watching and stay tuned to my channel.